हवलदार कुल बहादूर थापा नवी बटालियन दी पैराशूट रेजिमेंट विशेश बल एक उत्साही परवतारोही और युद्धक गोताखोर हवलदार कुल बहादूर थापा सुन्दर बनी क्षेत्र में हमारी चौकियों को दुश्मनों के हमलों से रोकने के लिए नियंत्रन रेखा पर तैनात सैनिक तुकडी का हिस्सा थे फरवरी 2018 में हमारी चौकियों के सामने हमारी सैनिको द्वारा भारी मात्रा में हत्यारों से लैस चार शत्रू की गतिविदी जो की घुसपैट करने की चेश्टा कर रहे थे देखा गया अपनी चौकियों पर खत्रे को भाबते हुए हावलदार कुल बहादूर थापा ने ततकाल अपनी टुकडी को सूचित कर दिया दुर्गम घाटियों के बावजूद अपनी टुकडी का नेत्रित्व करते हुए उन्होंने बरफीली नदी को पार किया और टुकडी के साथ चटान के पीछे मोर्चा संभाला और शत्रों के साथ संपर्क स्थापित किया आगे होने वाली लडाई के दोरान शत्रों की जवाबी गोली बारी में हमारी सैनी खिर चुके थे अपने सैनीकों पर होने वाले खत्रे को भाबते हुए हावलदार कुल बहादूर थापा ने गोलियों की बोचारों के बीच रेंगते हुए अपने स्थान को बदला और दो शत्रों को वहीं धेर कर दिया और इसके साथ ग्रेनेट भेक कर दो अन्यकों भी बुरी तरह से जख्मी कर दिया हवलदार कुल बहादूर थापा ने दो दुश्वन सैनिकों को माडने और उनके दो सिविलियन साथियों को गंभीर रूप से खायल करने के दोरान वीर्ता, युक्ति पून कुशागरता और कृष्ट युद्धक ने तृत्व का प्रदर्शन किया और अपने सैनिकों का नुकसान होने से बचाया हवलदार कुल बहादूर थापा कर दो कर दो कर दो कर दो